नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं 4 बजे की 4 बड़ी खबरें। शुरुआत करते हैं पहली खबर से। 23 मई को उत्तर प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र शुरू होगा। योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का पहला बजट विधान सिस्टम वाला मनाया जा रहा है। बजट को लेकर विधानसभा में अलग अलग तरीके की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। आज विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना की अध्यक्षता में विपक्ष के नेताओं के साथ बजट सत्र को लेकर चर्चा की गई और उनका सहयोग मांगा। विधानसभा अध्यक्ष ने सर्वदलीय बैठक में विपक्ष के नेताओं को भरोसा दिलाया कि किसी की भी आवाज नहीं दबाई जाएगी, सभी को सत्र में बोलने और मुद्दे उठाए जाने का मौका दिया जाएगा। सतीश महाना ने प्रेस वार्ता कर बैठक की जानकारी दी। साथ ही साथ 20-21 तारीख को विधानसभा सदस्यों का प्रबोधन कार्यक्रम भी होगा, इस बात की जानकारी भी दी गई।
अभी तक 379 सीट्स थी सीटिंग कैपेसिटी उस एमएलए के लिए विधानसभा के विधान मंडप के अंदर, उसके अंदर के अंदर वो 379 सीट्स थी। जब अनडिवाइडेड उत्तर प्रदेश था तब भी 425 मेंबर होते, तब भी सीटें कम थी। उसके बाद 403 सदस्य अभी विधानसभा में चुनकर आते हैं। तो जिस समय ई विधान लागू करना था तो हर माननीय सदस्य का सीट असाइन करने की बात हुई। मैंने कहा सबका सीट असाइन कर रहे पार्लियामेंट में, तो सीट असाइन करने के बाद तो 403 तो सदस्य ही है, तो सीटें 379 थी, तो 403 करना था पहले। तो 403 सीटों के बाद 10-12 सीटें और बढ़ानी थी इसलिए क्योंकि जो माननीय मंत्री विधानसभा के सदस्य हैं, काउंसिल से आते हैं, उनके लिए भी वहां पर सीट होनी आवश्यक है। हमने 37 सीटें बढ़ाई है उसी सिस्टम, उसी के अंदर।
आज बैठक करी गई। आपको बता दें कि इसमें विपक्ष के भी कई नेता मौजूद रहे और उनसे उनका सहयोग भी मांगा गया है। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं लखनऊ से। विभांशु, लगातार ये कहा जाता है कि विपक्ष की आवाज दबाई जाती है, विपक्ष को बोलने का मौका नहीं दिया जाता, लेकिन आज जो बैठक हुई है उसमें ये बात निकलकर सामने आई है कि विपक्ष को बोलने का मौका दिया जाएगा, उसकी आवाज नहीं दबाई जाएगी। prime tv है हम।
जी शिखा, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश विधानसभा में ई विधानसभा लागू करने को लेकर आज सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी। वहीं अगर बैठक की बात करें तो संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना की अगुवाई में ये बैठक रखी गई थी। वहीं अगर बात करें तो सभी दलों को, चाहे पक्ष हो या विपक्ष, सभी दलों को आमंत्रण भेजने का जो काम था वो विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना की तरफ से रखा गया था। सतीश महाना ने सभी दलों को निमंत्रण भेजकर जो प्रस्ताव आज पास होना था उसके लिए सभी दलों को आज निमंत्रण भेजा, जिसमें आपको बताएं कि बीएसपी की तरफ से उमाशंकर सिंह, तो वहीं कांग्रेस की तरफ से आराधना मिश्रा मोना, और वहीं अगर बात करें तो समाजवादी पार्टी की तरफ से महबूब अली और सुभाषपा की तरफ से ओम प्रकाश राजभर की मौजूदगी में आज ई विधानसभा का जो नया टर्म आया है उसको पारित किया गया। वहीं आपको बताएं कि इस बैठक के दौरान सतीश महाना जो कि विधानसभा अध्यक्ष हैं, उनकी तरफ से कहा गया कि विपक्ष और या हो या पक्ष, सबके लिए निष्पक्ष तरीके से सबकी बातों को सुना जाएगा और किसी की बातों को दबाया नहीं जाएगा। वहीं हर एक तबके की जो आवाज उठाने का काम हर एक नेता करते हैं, उसी क्रम में सभी को बोलने का मौका दिया जाएगा। आपको बताएं शिखा कि विगत दिनों अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश की विधानसभा में 379 सीट हुआ करते थे, जिसको बढ़ाकर 403 कर दिया गया। वहीं आपको बताएं कि मानना ये था कि एक साथ सभी विधानसभा के सदस्य मौजूद नहीं रहते हैं, तो 379 सीटों का प्रावधान किया गया था, जिसको बढ़ाकर अब 403 कर दिया गया। वहीं आपको बताएं कि एक सीट महाअधिवक्ता के लिए रखा गया है, जो कानूनी प्रक्रिया को देखते हुए जो संविधान के मौलिक अधिकार हैं और तमाम जो सीआरपीसी आईपीसी के धाराएं हैं, उन सब चीज़ों को देखते हुए वो इस पे नज़र बनाएंगे और संसद की कार्रवाई पे पूरी तरह से महाअधिवक्ता नज़र रखेंगे। वहीं आपको बताएं कि 403 सीटों पर एक कोड बनाया जाएगा, साथ ही साथ जो पेपरलेस सोसाइटी का गठन हो रहा है, जिसमें आपको बताएं कि जो आने वाले 23 मई को विधानसभा का सत्र शुरू हो रहा है और इस योगी सरकार 2.0 का पहला सत्र होगा, इसमें पूरी तरह से पेपरलेस विधानसभा सत्र चलाया जाएगा, एक भी पेपर का उपयोग नहीं किया जाएगा। जो प्रश्न पूछने का और जो तमाम एजेंडा होता है वो डिस्प्ले के माध्यम से सभी जो विधायकगण होंगे उनके अब बैठने का स्थान तय किया जाएगा और स्थान पे उनके नाम जैसे कि संसद में लिखा होता है वैसे एक जगह उनके लिए सुनिश्चित कर देगी, उन्हीं जगह बैठना है। वहाँ टैबलेट एवं तमाम इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स लगे होंगे, जिसके माध्यम से वो कार्रवाई में जो भी चीज़ें होती हैं जो पेपर से होता था उसमें अब वो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स करेंगे। तो कहीं ना कहीं देखें तो उत्तर प्रदेश पार्लिया जो विधानसभा है वो पेपरलेस सोसाइटी के गठन की तरफ अग्रसर है। वहीं आपको बताएं कि इन सभी सीटों पर एक कोड विधानसभा की तरफ से दी जाएगा, जिस कोड के माध्यम से जो तमाम विधायकगण होंगे वो अब विधानसभा के सत्र में सम्मिलित हो सकेंगे।
जी
वहीं अगर देखा जाए तो इससे पहले जब उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड एक था तब भी इतनी ही सीटें थी, मगर अब पेपरलेस सोसाइटी का जो गठन हो रहा है और ई विधानसभा किया जा रहा है जिसमें डिजिटली तरीके से सभी कार्य होंगे, उसी क्रम में सबको एक एक गैजेट्स दे दिए जाएंगे और उसमें कोड उस विधायकगण के पास रहेगा, उससे कार्रवाई में वो सम्मिलित हो सकेंगे, वहीं से सवाल जवाब होगा।
जी जी विभांशु, जिस तरह से तैयारियां तो पूरी कर ली गई हैं, लेकिन अगर बात करी जाए इस बार के सत्र की, तो इस बार के सत्र में विपक्ष का सहयोग मांगा गया है, तो क्या विपक्ष अपना सहयोग देगा, मुद्दे उठाएगा या फिर हंगामा करेगा?
जी
हर बार की तरह इस बार भी कार्यवाही बाधित हो सकती है।
जी बेशक अगर बात की जाए तो पिछली सरकार से इस बार विपक्ष थोड़ा मजबूत है। वहीं अगर देखा जाए तो समाजवादी पार्टी गठबंधन के पास 125 विधायक हैं और 111 विधायक उनके स्वयं पार्टी के हैं। तो कहीं ना कहीं इस बार देखा जाए तो विधानसभा सत्र बहुत ही दिलचस्प होगा, क्योंकि एक अगर कोई बिल पास होता है तो पक्ष और विपक्ष के एक चर्चा की जाती है और चर्चा इस बार देखें तो बहुत ही ऐतिहासिक होगा, क्योंकि मजबूत विपक्ष रहता है तो सवाल जवाब अच्छे से हो सकता है। तो अब जो विधानसभा सत्र शुरू होगा तो वो देखने के लिए वाली बात होगी कि कैसे सत्र चलता है। वहीं अगर बात की जाए तो विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना की तरफ से कहा गया है कि जो भी विधायकगण हैं, चाहे पक्ष के हैं चाहे विपक्ष के, यस are no lobby, उनकी तरफ से तमाम जो हंगामे हो जाते हैं और हंगामों की भेंट चढ़ जाता है विधानसभा का सत्र, तो वो इस बार उनकी तरफ से ये आग्रह किया गया है कि इस निष्कर्ष निकले और साथ ही साथ जो चर्चा हो उसमें दोनों जो पक्ष है, यस और नो लॉबी, दोनों एक दूसरे की बातों पे सहमत हो, सही है तो सही बोले। और वहीं अगर देखें तो उत्तर प्रदेश सरकार के अंदर में पिछली सरकार में आपने देखा कि तमाम बिलें पास हुए, तमाम ऐसे नॉर्म्स ले आए गए, तो इस बार भी ये माना जा रहा है कि ऐसे कई सारे फैसले लिए जा सकते हैं जो पिछले चुनाव हुए, जिसमें विधानसभा चुनाव के दौरान जो वादे किए गए थे उस पर भी चर्चा की जाती है, कुछ नए बिल भी ला जा सकते हैं। जैसे आपने देखा कि तमाम ऐसे बिल पिछली सरकार में पास हुए, पहली सरकार की पहली सत्र में, तो इस बार भी ये माना जा रहा है कि जो पहली कैबिनेट का सत्र होगा, जो विधानसभा का सत्र होगा, तो उसमें तमाम वो लोग ऐसे जो पुराने पड़े बिल हैं उसको भी पास करने के लिए चर्चाएं की जाएंगी और उसमें विपक्ष का साथ मांगा जाएगा। जी शिखा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु जुड़े थे लखनऊ से। अलीगढ़ में एलडीए की ओर से अतिक्रमण के खिलाफ अभियान चलाया गया, जहां व्यापारियों ने इस अभियान का कड़ा विरोध भी किया और इस दौरान व्यापारियों का अधिकारियों से तीखी नोकझोंक भी देखने को मिली। वहीं सहायक नगर आयुक्त ठाकुर प्रसाद ने बताया कि शहर को स्मार्ट बनाने के लिए नगर निगम द्वारा प्रतिदिन अवैध कब्जे को हटवाया जा रहा है। उसी क्रम में आज शमशाद मार्केट से अतिक्रमण हटाया गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि ये अभियान आगे निरंतर जारी रहेगा। ताजमहल पर एक और याचिका इलाहाबाद हाईकोर्ट में दायर की गई है। याचिका दायर करने के बाद अयोध्या से जगत गुरु परमहंस आचार्य ने वीडियो जारी किया है। ये आचार्य ने याचिका वृंदावन महेश्वर धाम के महामंडलेश्वर धर्मेंद्र गिरी ने दायर की है। वहीं इस मुद्दे पर आगरा की जनता ने भी अपनी राय रखी है।
अयोध्या से मैं तपस्वी छावनी पीठाधीश्वर जगत गुरु परमहंस आचार्य 26 अप्रैल को आगरा के तेजो महालय मैं गया था, लेकिन भगवा वस्त्र पहनने के कारण हमें वहां प्रवेश नहीं दिया गया। इसके बाद एसआई चीफ ने हमसे क्षमा मांग करके मुझे आमंत्रित किया। फिर मैं 3 मई भगवान परशुराम की जयंती पर आगरा तेजो महालय जैसे ही मैं पहुंचा तो वहां फिर मुझे नहीं जाने दिया गया। इसके बाद जितने हिंदूवादी संगठन हैं, बहुसंख्यक समाज, साधु संत, धर्माचार्यों में बड़ा आक्रोश रहा। हमसे लोग पूछने लगे कि अब क्या किया जाए, जन आंदोलन करें पूरे देश में। तो हमने कहा जब तक केंद्र में आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं और उत्तर प्रदेश में आदरणीय मुख्यमंत्री योगी श्री आदित्यनाथ जी हैं, तब तक हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, संवैधानिक दायरे में ही जो है प्रयास करिए। इसके बाद जो है तो वृंदावन महेश्वर धाम के आचार्य महामंडलेश्वर महंत धर्मेंद्र गिरी जी ने इलाहाबाद हाई कोर्ट में एक याचिका डाला है कि तपस्वी छावनी पीठाधीश्वर जगत गुरु परमहंस आचार्य जी को भगवा वस्त्र और धर्मदंड के साथ में तेजो महालय में प्रवेश दिया जाए और संवैधानिक दायरे में ही सबको प्रयास करना है और जीत भी हमारी होगी। हमें जो है किसी भी तरह से धैर्य खोने की आवश्यकता नहीं है, प्रयास करते रहिए। जितना विदेशी मुगल आक्रांताओं के द्वारा अत्याचार हुआ है, जो लगभग 40,000 से ज़्यादा हिंदू मंदिरों को तोड़ा गया है, वो फिर से वापस लिए जाएंगे।
महल पर सियासत तेज है, जहां एक बार फिर याचिका की बात कही गई है और ताजमहल के मामले में याचिका भी दायर की गई है। आपको बता दें कि जहां जगत गुरु परमहंस आचार्य ने वीडियो जारी कर याचिका वृंदावन महेश्वर धाम के महामंडलेश्वर धर्मेंद्र गिरी ने याचिका दायर की है और इस मुद्दे पर आगरा की जनता की भी प्रतिक्रिया सामने आ रही है। जब से उन्हें ताजमहल में प्रवेश नहीं दिया गया उसके बाद से वो काफी नाराज नजर आ रहे थे। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता जिशान अहमद जुड़ चुके हैं आगरा से। जिशान, ये मुद्दा लगातार गर्माता जा रहा है ताजमहल का, क्या कुछ जानकारी, जिस तरह से वीडियो सामने आया, लोगों की क्या प्रतिक्रिया है?
जी शिखा, मैं आपको बता दूं, इन दिनों ताजमहल अपनी खूबसूरती को लेकर नहीं बल्कि विवादों को लेकर चर्चा में है। यूं तो हिंदूवादी संगठनों के कार्यकर्ता द्वारा कई बार ताजमहल को तेजो महल करार दिया गया है, लेकिन परमहंस आचार्य जो अयोध्या के महंत हैं, अभी 26 तारीख को वो अयोध्या से ताजमहल आए थे। उनको उनके हाथ में धर्मदंड का और वस्त्र थे, इनकी वजह से एसआई टीम ने उनको अंदर एंट्री नहीं दी। इसके बाद ये मामला गर्माता गया और इस पे प्रदेश ही नहीं पूरे देश में ताजमहल को लेकर सियासत गर्मा चुकी है।
जी।
परमहंस आचार्य को एसआईटी टीम ने क्षमा मांगी और उसके बाद उनको दोबारा से न्योता दिया ताजमहल आने का। ताजमहल वो महावीर जो जयंती पर ताजमहल आए और उसके बाद उनको एसआईटी टीम ने धर्मदंड था हाथ में, इसके बाद एंट्री नहीं दी। इसके बाद से अयोध्या के डॉक्टर रजनीश सिंह के द्वारा एक हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में याचिका भी दाखिल की है, जो ताजमहल के 22 कमरे जो काफी सालों से बंद है उनको खोलने की मांग भी उठाई गई है।
जी, तो जिस तरह से
परमहंस आचार्य का एक वीडियो सोशल मीडिया पे एक बार फिर वायरल हुआ है, जिसमें वो खुद ये बताते नजर आ रहे हैं कि हाईकोर्ट में एक याचिका दाखिल हुई है, जिसमें याचिका में मांग उठाई है कि धर्मगुरु परमहंस आचार्य को ताजमहल में जाने की अनुमति दे दी जाए।
जी
जी शिखा,
जी जी, जिस तरह से मामला सामने आया है, वह हाई कोर्ट में याचिका दायर की गई है, इसमें आम जनता का क्या कहना है?
आम जनता का बिल्कुल, हमने आम जनता से भी prime tv ने खबर की और जानकारी ली। आम जनता का कहना है कि सदियों पुरानी इमारत है ये, शाहजहां ने अपनी वाइफ की मोहब्बत में बनाया और आम जनता का ये कहना है सैकड़ों साल पुरानी इमारत है, लेकिन इसमें राजनीति हवा दी जा रही है। राजनीति के चक्कर में ये मामला गर्माता ही जा रहा है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता जिशान अहमद जुड़े थे आगरा से। कानपुर के थानों में फरियादियों और पकड़े गए आरोपियों से पुलिसकर्मी अब क्रूरता नहीं कर पाएंगे। इसके लिए कानपुर कमिश्नरेट पुलिस ने प्रयास शुरू कर दिया है। वहीं सभी थानों में साउंड रिकॉर्ड की सुविधा वाले सीसीटीवी कैमरे लगाए जा रहे हैं। अपर पुलिस आयुक्त आनंद प्रकाश तिवारी ने बताया कि इससे पारदर्शिता बनी रहेगी। तस्वीरों में देख सकते हैं आप, सीसीटीवी फुटेज अब जारी रहेंगे, अधिकारियों की नजर में रहेंगे और किसी भी फरियादी या फिर किसी भी आरोपी पर प्रताड़ना नहीं की जा पाएगी। अपर पुलिस आयुक्त ने ये जानकारी दी है, पारदर्शिता के लिए सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। अब कानपुर में किसी भी तरह से थानों में फरियादियों और पकड़े गए आरोपियों पर पुलिसकर्मी क्रूरता नहीं कर पाएंगे।
देखिए, थानों का इफेक्टिव होना और थानों में पारदर्शी तरीके से काम का होना बहुत आवश्यक है। और ये समय है कि हम थानों में बेहतर रिजोल्यूशन के, अच्छे रिजोल्यूशन के साउंड वाले कैमरे लगाएं, जिससे हम थाने को डिस्टेंस से देख भी सकें और थाने की कार्य क्षमता में, उसमें की गुणवत्ता में, उसकी पारदर्शी व्यवस्था में हम सुधार ले आएँ। इसके लिए हम सभी थानों में जहाँ जहाँ पे कैमरे नहीं हैं वहाँ पे हम कैमरे इंस्टॉल कर रहे हैं।
साउंड भी रिकॉर्ड होगी। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता उपेंद्र अस्थाना जुड़ चुके हैं कानपुर से। उपेंद्र, कौन सा ऐसा मामला सामने आया था जिसके बाद सीसीटीवी कैमरे लगाने की जरूरत महसूस हुई पुलिस महकमे को?
जी, आपको पता चले जो कानपुर पुलिस है, एक बार पहले भी इससे कई साल पहले संजीव हत्याकांड को लेकर के बदनाम हुई, उसके बाद जो है महिला के ऊपर तेजाब फेंका गया।
जी, आपको पता चले जो।
उस मामले को लेकर के जो है जो बिधनू महिला के ऊपर मजदूर थाने में महिला के ऊपर तेजाब फेंका गया था, उसको लेकर पुलिस सक्रिय हुई, क्योंकि बिधनू पुलिस पर कहीं ना कहीं सवाल उठता नजर आ रहा था। इसलिए कानपुर के अपर निदेशक जो पुलिस अधिकारी आला अधिकारी हैं, उन्होंने सीसीटीवी फुटेज की वो भी साउंड प्रूफ की व्यवस्था करी जा रही है, जिसमें अभी कानपुर में केवल बर्रा थाना, किदवई नगर थाना, बेकनगंज थाना और कोतवाली, जो कि 5 से 6 थाने जो हैं इसमें सीसीटीवी फुटेज साउंड प्रूफ हो गए हैं।
कितने थाने हैं जहां पे सीसीटीवी फुटेज लगाई के लिए कैमरे लगाए जाएंगे?
जी, देखा जाए तो जो फरियादी है उनकी सुनवाई जो है नहीं की जाती। आजकल जो कानपुर पुलिस है कमिश्नरेट लागू होने के बाद से जो है यहाँ पे जो पुलिस जो है वो सारा खेल अब एफआईआर नहीं करती है, अब एनसीआर का नया खेल चालू किया गया है। पीड़ित जाता है, उसकी जो तहरीर ली जाती है, तहरीर के आधार पर उसके ऊपर एनसीआर जो है वो दर्ज किया जाता है मुकदमा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता उपेंद्र अस्थाना जुड़े थे कानपुर से। तो कानपुर में अब सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे फरियादियों पे, साथ ही साथ आरोपियों पे, दोनों पे नजर रखी जाएगी ताकि कोई भी फरियादी अपनी फरियाद लेकर आए तो पुलिस कर्मी उसके साथ अभद्रता ना कर सके, अगर कोई आरोपी है तो उसके साथ भी क्रूरता ना की जा पाए। 4 बजे की 4 बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।